Hello, good morning to all my lovely students and my all friends. I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं, पढ़ाई भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, आज की जो क्लास है कंप्यूटर की, क्लास टू का चैप्टर फोर स्टार्ट होने जा रहा है। इसके पहले चैप्टर थर्ड तक कंप्लीट हो चुका है। प्लेलिस्ट में जाके आप लोग चैप्टर थर्ड तक रिवीजन कर लीजिएगा। कंप्यूटर का एक एक चैप्टर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप लोग देखिएगा ज़रूर। उसके आज का जो लेक्चर है, आज हम पढ़ेंगे operating a computer, ठीक है बच्चों। कंप्यूटर को ऑपरेट करना मतलब कंप्यूटर को कैसे हम स्टार्ट करेंगे, कंप्यूटर को कैसे, कंप्यूटर पे कैसे वर्क करेंगे, कम ऑल ओवर कंप्यूटर के फंक्शन के बारे में जानेंगे, ठीक है। हम उस पर कैसे वर्क कर सकते हैं, कैसे स्टार्ट करेंगे, सारी चीज़ें हम देखेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। We know that a computer is a very useful machine. We know that, हम जानते हैं, दैट कि a computer is a very useful machine. Computer बहुत ही उपयोगी मशीन होता है, ठीक है। कंप्यूटर क्या है? बहुत ही उपयोगी मशीन है। यूजफुल मतलब क्या होता है? उपयोगी, ठीक है। We must use it carefully. हमें इसे बहुत ही सावधानी पूर्वक यूज़ करना चाहिए। केयरफुली का मतलब क्या होता है? सावधानी पूर्वक, ठीक है। Let us learn the steps to start and shut down the computer in a proper way. आइए जानते हैं, सीखते हैं कि कैसे कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं एंड कंप्यूटर को कैसे बंद करते हैं, एक प्रॉपर तरीका, एक proper way, step by step, ठीक है। चलिए देखते हैं। स्टार्टिंग a computer, कंप्यूटर को स्टार्ट करना, ठीक है। To start a computer properly follow these steps. Computer को सही तरीके से क्या स्टार्ट करने के लिए इन स्टेप्स को फॉलो करना है। वो स्टेप क्या है? सबसे पहला स्टेप है switch on the main power supply. Picture में देखिए आप लोग, ये देखिए, ये बॉय, ये क्या है? मेन पावर सप्लाई, ठीक है। जो बोर्ड होता है ना जिसमें स्विच लगी होती है, ये है मेन पावर सप्लाई। सबसे पहला स्टेप है कि मेन पावर सप्लाई को में जो स्विच है उसे ऑन करो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका switch on the UPS. UPS का जो स्विच है उसे ऑन करो। UPS का फुल फॉर्म क्या होगा बच्चों? अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई, ठीक है। यहाँ पे फिगर में आप लोग देखिए, ये देखिए छोटा बच्चा क्या ऑन कर रहा है? UPS का स्विच। सबसे पहले मेन स्विच ऑन किया, ठीक है, उसके बाद UPS का। UPS होता है बच्चों जब कंप्यूटर अगर अचानक से लाइट कट जाती है या फिर पावर सप्लाई बंद हो जाती है तो जो UPS लगा होता है वो कंप्यूटर को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है, जिससे कंप्यूटर तुरंत बंद नहीं होता, इमरजेंसी में थोड़ी देर तक कंप्यूटर चल सकता है, ठीक है बच्चों। आगे देखते हैं, थर्ड स्टेप है switch on the power supply button of CPU cabinet. Computer के साइड में एक सीपीयू बॉक्स रखा होता है ना, सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? Central processing unit. CPU का full form central, one second, central processing unit, ठीक है, ये है सीपीयू का फुल फॉर्म। अब देखते हैं सीपीयू कहाँ पे है। ये देखिए कंप्यूटर के साइड में सीपीयू लगा रहता है ना, सी द पिक्चर, ये सीपीयू की जो स्विच है उसे क्या करेंगे, ऑन करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं फोर स्टेप क्या है, switch on the monitor button and wait for some time. अब उसके बाद ये जो मॉनिटर बटन है यानी जो कंप्यूटर का जो स्विच है उसे ऑन करेंगे, ठीक है। सी ये बॉय कर रहा है ना ऑन। आगे देखते हैं, अब आपका कंप्यूटर क्या हो गया है, स्टार्ट हो गया है, ठीक है। सबसे पहले क्या किया आपने, मेन पावर सप्लाई है उसे ऑन किए, उसके बाद UPS जो लगा होता है उसका स्विच ऑन किया, फिर सीपीयू जो साइड में कंप्यूटर के साइड में रखा होता है सीपीयू बॉक्स या नीचे भी रखा होता है उसका स्विच ऑन किया आपने। फोर्थ स्टेप में क्या किया, मॉनिटर का स्विच ऑन किया यानी कंप्यूटर का, ठीक है। चलिए देखते हैं, a computer will take some time before we can start working on it. अब कंप्यूटर आपने ऑन कर दिया, कंप्यूटर थोड़ा टाइम लेता है, ठीक है, उस पर वर्क, हम उस पर वर्क करें उससे पहले कंप्यूटर स्टार्ट होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। दिस इज कॉल्ड booting, इसे हम कहते हैं booting, क्योंकि प्रोग्राम्स जो होते हैं कंप्यूटर में वो लोड होने में कुछ टाइम लगता है, ठीक है। During booting the computer performs necessary action which makes it ready to use. और booting के दौरान यानी जब कंप्यूटर हम ऑन कर देते हैं, जो जो टाइम लेता है कंप्यूटर, उस दौरान कंप्यूटर क्या करता है, उसमें कई सारे आवश्यक नेसेसरी एक्शन होते हैं जो कि यूज़ कर, जो कि यूज़ करने के लिए रेडी होते हैं। जैसे जो प्रोग्राम्स हैं उसमें वो प्रॉपर फंक्शन में आ जाते हैं, ठीक है। After booting the following screen appears, this is called desktop. जब कंप्यूटर प्रॉपर रेडी हो जाता है कि आप उस पर वर्क कर सकते हैं, तो जो उसकी स्क्रीन है वो कैसी दिखती है, ऐसी दिखती है। सी, ये है स्क्रीन कंप्यूटर का। ये कंप्यूटर की क्या है पूरी स्क्रीन। जब कंप्यूटर आपने स्टार्ट कर दिया तो स्क्रीन ऐसी दिखेगी कंप्यूटर की, ठीक है। और कंप्यूटर की स्क्रीन पे ये जो बॉक्स बने होते हैं ना, छोटे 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 छोटे, ये सब जो बॉक्स हैं ये क्या है, इसे हम कहते हैं आइकन, ठीक है। ये जो छोटे छोटे बॉक्स बने होते हैं इसे हम कहते हैं Icons. और जो कंप्यूटर पे पिक्चर दिखती है उसे कहते हैं हम Wallpaper, ठीक है। और कंप्यूटर में नीचे एक लाइन होती है, एक रो होती है, जिसे हम कहते हैं Taskbar, ठीक है। यहाँ पे आपका डेट, टाइम, क्लॉक, ये सारी चीज़ें होती हैं। इधर स्विच ऑन ऑफ का होता है, ठीक है। The background image of the desktop is called the wallpaper. मैंने आप लोगों को बताया ना Wallpaper क्या है। ये जो इमेज दिखती है बैकग्राउंड में, जैसे ये क्या, ये इमेज दिख रही है ना, ये ब्लू कलर का और ये इमेज बनी हुई है, ये क्या है आपका Wallpaper है। The desktop also contain the following items, icon and taskbar. और डेस्कटॉप पे आइकन भी होता है, Taskbar भी होता है, जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया। आज के लेक्चर में बस इतना ही बच्चों, इसको आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा कंप्यूटर कैसे स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट से मैं पढ़ेंगे हम इससे आगे, ठीक है। Icons क्या होता है, Taskbar क्या होता है, किसका क्या यूज़ है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। और प्रीवियस लेक्चर अगर आप लोगों ने नहीं देखा है उसे ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। Thank you so much for listening me, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Be happy, stay healthy, bye bye, have a good day.